Hello everyone, welcome back to my channel. तो कैसे हो आप सब? सो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैंने आपके साथ एक बहुत ही सिंपल सा मेकअप लुक शेयर किया है, वो भी सिर्फ चार प्रोडक्ट के साथ। ये वीडियो उन सभी लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है जिनके पास मेकअप के प्रोडक्ट बहुत कम हैं और कभी-कभी ऐसा ओकेजन आ जाता है जब हमें full makeup करके जाना होता है और हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि अब हम क्या करें, हमारे पास तो मेकअप ही नहीं है। बट आप इन चार प्रोडक्ट से full makeup कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आप अपने फेस को वॉश कर लें। उसके बाद अगर आपके पास गुलाब जल है, रोज़ वाटर है, तो आप अपने फेस पर ज़रूर अप्लाई करें एज अ टोनर के रूप में। और जो भी आप रेगुलर मॉइस्चराइज़र क्रीम लगाते होंगे वो आप अपने फेस पर ज़रूर से अप्लाई कर लें। सो दोस्तों, प्लीज़ कमेंट करके मत बोलना कि आपने चार प्रोडक्ट बोल के आपने मॉइस्चराइज़र भी लगाया, क्योंकि मॉइस्चराइज़र हमारा मेकअप में नहीं आता है गाइज, हमें स्किन केयर के लिए लगाना ही पड़ता है। विदाउट मॉइस्चराइज़र अगर हम कोई फाउंडेशन या बीबी क्रीम अप्लाई करते हैं फेस पर तो हमारा फेस ख़राब हो सकता है। इसके लिए हमें अपने स्किन केयर के लिए मॉइस्चराइज़र लगाना ही पड़ता है। तो मैंने यहाँ ब्लू हेवन का काजल लिया है और ईयरबड की मदद से मैं अपने आईब्रो को एकदम हल्का, जितना हो सके उतना आपको कम काजल लेना है, बस हल्का सा फिल करना है, क्योंकि जब हम आ, फेस पर बीबी क्रीम, सीसी क्रीम या फिर फाउंडेशन लगाते हैं तो हमारा आईब्रो जो है वो छिप जाता है। इसलिए आईब्रो को आपको ज़रूर फिल करना चाहिए जब भी आप मेकअप करें। तो बिना मेकअप के अगर आप आईब्रो फिल करेंगे तो भी वो अच्छा नहीं लगेगा। आईब्रो तभी फिल करें जब आप full makeup करें। तो उसी तरीके से मैं दूसरे तरफ भी अपने आईब्रो को फिल कर ले रही हूँ और इसके लिए आपको कोई ब्रश की ज़रूरत नहीं है, बस आप एक ईयरबड से ही आप अपने आईब्रो को अच्छे से फिल भी कर सकते हो और स्मच भी कर सकते हो, ब्लेंड भी कर सकते हो। सो, मैंने लिया है पॉन्ड्स का बीबी क्रीम और उसे एज अ कंसीलर के रूप में आँखों के ऊपर नीचे एंड पूरे फेस पर अच्छे से पहले आप अप्लाई कर लो। और इसको ब्लेंड करने के लिए आपको कोई मेकअप ब्रश या फिर ब्यूटी ब्लेंडर की ज़रूरत नहीं है। आप हाथों से अगर जल्दी जल्दी ब्लेंड करोगे तो वो हो जाएगा, क्योंकि सूखने के बाद अगर आप करेंगे तो उतने अच्छे से नहीं हो पाएगा गाइस। सो मैंने क्योंकि अपने आईब्रो को फिल किया है तो प्रोडक्ट जो है, काजल जो है वो ऊपर नीचे हल्का सा लग ही जाता है। सो आप इस तरीके से ईयरबड से आप अपने आईब्रो के आईब्रो को शेप देंगे बीबी क्रीम से ही, ताकि आपका जो आईब्रो है वो बहुत अच्छे से डिफाइंड हो जाए। बहुत ही सुंदर लगेगा जब आप इस तरीके से आईब्रो फिल करने के बाद कोई सा कंसीलर या फिर बीबी क्रीम लगा लेते हैं आईब्रो के अराउंड, तो आपका आईब्रो बहुत ही नीट एंड क्लीन दिखेगा और मेकअप सुंदर दिखेगा। जितना हो सके उतना आपको कम प्रोडक्ट यूज़ करना है, क्योंकि बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट आप लगा लोगे तो वो भी आपका भद्दा लगेगा, अच्छा नहीं लगेगा। शुरुआत में जब आप लगाओगे तो हल्का वाइटिश लगता है, पर जब वो सेट हो जाएगा ना थोड़ी देर के बाद तो फिर वो नॉर्मल लगने लगेगा। तो मैंने यहाँ हिमालय का बेबी पाउडर लिया है अपने बीबी क्रीम को फिक्स करने के लिए। तो पाउडर क्योंकि गर्मी का मौसम है तो आप अच्छे से ज़रूर लगाना, ताकि आपका जो मेकअप है वो लॉन्ग लास्टिंग रहे, आपको स्वेट ना हो, पसीना ना निकले उसके लिए। तो अच्छे से डस्ट कर लें जो भी एक्स्ट्रा पाउडर है आपके कोई हैंकी या फिर टिशू से।
और उसके बाद मैंने लिया है डार्क पिंक कलर का लिपस्टिक और इसे मैं एज आ आई शेडो के रूप में लगाऊँगी, उसी तरीके से यूज़ करूँगी। तो उसी तरीके से आप लगाएँ जिस तरीके से मैं लगा रही हूँ। ईयरबड से भी लगा सकते हो या फिर आप उंगलियों से भी लगा सकते हो। बहुत ही हल्का सा लेना है, बहुत ज़्यादा डीप डार्क नहीं कर लेना है वरना बहुत ही भद्दा लगेगा। makeup product आप जितना ही कम यूज़ करेंगे फेस पर उतना ही नेचुरल लगता है आपका फेस दोस्तों। सो दूसरी तरफ भी मैं उसी तरीके से उंगली से लिपस्टिक को लगा लूँगी। तो एक साइड मुझे थोड़ा कम लग रहा था तो मैंने फिर से हल्का सा स्मच कर लिया है लेके उंगली में। और दोस्तों प्लीज़ वीडियो को लाइक करना मत भूलना, वीडियो को लाइक करें क्योंकि आपका एक लाइक हमें बहुत ज़्यादा खुशी देती है। ऐसा लगता है जैसे किसी ने हमें पसंद किया है। प्लीज़ थोड़ी सी भी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलना, ताकि आपको इसी तरीके की हेल्पफुल वीडियोस मिलती रहेंगी। और सेम लिपस्टिक से मैंने ब्लश की तरह इसे यूज़ किया है। बहुत ही हल्का हल्का ही अप्लाई करें, बहुत ज़्यादा लाली नहीं लगा लेना है आपको, वरना वो बहुत गंदा सा लगेगा, क्योंकि हल्का मेकअप किया है, नेचुरल लगना चाहिए तो नेचुरल तरीके से ही आपको करना है। और हल्का सा नोज़ पे भी लगा ले और अपने चिन पे भी अप्लाई कर ले उसी उंगली को जिस उंगली से आपने ब्लेंड किया अपने ब्लश को उससे। उसके बाद सेम काजल से मैं काजल भी लगा लूँगी और आई लाइन सॉरी लाइनर भी, मतलब आई लाइनर भी। तो देखो आप बहुत जितना आपको पसंद हो, मोटा पतला, मैंने ज़्यादा मोटा भी नहीं रखा है और पतला भी नहीं, नॉर्मली ठीक ठाक ही लगाया है। तो आपको जितना मोटा रखना है आप मोटा भी रख सकते हैं, पर क्योंकि काजल से कर रहे हो तो पतला भी अच्छा ही लगता है। पतला तो लगेगा भी नहीं इसे, लेकिन ज़्यादा भी पतला उतना अच्छा नहीं लगता है गाइस। तो आप देख सकते हो कि मैंने एक काजल को तीन तरीके से अप्लाई किया, अपने आईब्रो को भी फिल किया एंड लाइनर भी लगाया और काजल भी। और उसी लिपस्टिक को मैं अपने लिप पर भी अप्लाई कर रही हूँ जिस लिपस्टिक से मैंने ब्लश और आई शेडो लगाया था। सो दोस्तों मेरा जो मेकअप लुक है वो हो गया है डन। अब मुझे मेकअप नहीं करना, मैंने full makeup कर लिया है। और अब मैं आपके साथ एक सिंपल सा हेयर स्टाइल भी शेयर कर दे रही हूँ जो मैंने इस ड्रेस और इस मेकअप के साथ किया था, तो सोचा आपके साथ भी शेयर कर दूं। बहुत ही सिंपल सा हेयर स्टाइल है जो हर कोई कर सकता है। सो आप देखो कि मैं किस तरीके से कर रही हूँ। हल्का सा ऊपर में एक लेयर लेकर दो बार ऐसे मोड़ते जाना है और लेते जाना है आपको नीचे से उठाकर। अगर आपके पास ये कोन वाला कंघी नहीं है तो आप अपने उंगली से भी कर सकते हो, ऐसा कोई ज़रूरत ज़रूरी नहीं है कि यही कंघी चाहिए। आप करके देखना, आप बहुत ही अच्छे से कर लोगे। सो दोस्तों वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर आपको कुछ और भी वीडियोस देखनी हो मेकअप से रिलेटेड, ब्यूटी से रिलेटेड या स्किन केयर से रिलेटेड, तो मुझे ज़रूर कमेंट करें, मैं आपके लिए वीडियो ज़रूर बना बनाऊंगी।
सो, ये है मेरा हेयर स्टाइल भी हो गया, बस दो मिनट में हो जाता है ये वाला हेयर स्टाइल और अच्छा भी लगता है। जिनके हेयर बहुत पतले हैं उन पे भी अच्छा लगेगा एंड जिनके हेयर जो है वो घने हैं उन पे भी अच्छा लगेगा। एंड जो भी आपके पास इयरिंग होगी अपना मनपसंद ड्रेस से मैचिंग करता हुआ वो आप लगा लें। सो, हो गया मेरा डन डना डन मेकअप लुक क्रिएट। तो मिलती हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video guys. Video पसंद आई हो तो लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलना। Thank you so much. Bye.